Nation TV इस वक्त आई हुई है Blue Bells International School में और ये देख सकते हैं अभी डायरेक्टर सर से हम जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि अभी ज़्यादातर नामांकन का जो प्रोसेस है चल रहा है स्कूलों में, किस तरीके से नामांकन लिया जा रहा है। इस स्कूल में क्या कुछ प्रोसेस है, चूँकि कहा जा रहा है कि कम समय में ही जिस तरीके से ये स्कूल डेवलप किया है, क्षेत्र में नाम रोशन किया है और यहाँ के ज़्यादातर स्टूडेंट जो है हाई क्वालिफाइड जो है बन के यहाँ से निकलते हैं। तमाम मुद्दे पे सर से, डायरेक्टर सर से जुड़ेंगे और चूँकि देखिए अभी स्कूल में नामांकन का भी प्रोसेस चल रहा है तो इस मुद्दे पे भी सर से जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि ज़्यादातर स्कूल अभी फ्री ऑफ कॉस्ट में नामांकन ले रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है Nation Tv Bihar पे आपका।
अभी नमस्ते।
अच्छा सर आ, क्या शुभ नाम लिखते हैं?
अभिषेक कुमार तिवारी मेरा शुभ नाम हुआ सर।
अच्छा सर आ, नामांकन का जो प्रोसेस है अभी ज़्यादातर स्कूलों में चल रहा है, अप्रैल तक जो है नामांकन लिया जाता है। आ, आपके यहाँ नामांकन का क्या कुछ शेड्यूल है?
हमारे यहाँ नामांकन का जो प्रोसेस है बिल्कुल एकदम आसान है, जिसमें किसी तरह का कोई रोक टोक नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। पेरेंट्स आते हैं, जानकारी उनको मिलती है और सबसे बड़ी यहाँ गुणवत्ता है कि कम फीस में हम पढ़ाई का बेहतर मतलब व्यवस्था दे रहे हैं और अभी अप्रैल तक किसी भी तरह का कोई चार्ज स्कूल की तरफ से नहीं लिया जा रहा है। एक छोटा सा रजिस्ट्रेशन फॉर्म है जिसको फिलअप करके बच्चे का एडमिशन कराया जा रहा है और जो भी बच्चे आ रहे हैं उनका हम टेस्ट सर्वप्रथम लेते हैं और टेस्ट के माध्यम से उनको क्लास में नामांकन दिया जाता है। यह सबसे उत्तम व्यवस्था हमारे यहाँ है। ऐसा माना गया है कि जब तक आप बच्चों का प्रशिक्षण नहीं लीजिएगा, टेस्ट नहीं लीजिएगा, जांच नहीं कर पाइएगा, तब तक पता लगाना मुश्किल है कि बच्चा कितना पानी में। इसलिए हम अपने यहाँ एक टेस्ट का आयोजन करते हैं और टेस्ट में बच्चे को देखा जाता है कि बच्चे क्या आंसर कर पा रहे हैं और उस अनुसार हम लोग उसका चुनाव करने के बाद उनका एडमिशन लेते हैं।
महीना क्या कुछ रहता है यहाँ पर? चूँकि महीना भी ज़्यादातर स्कूल में देख रहे हैं कम है, कहीं ज़्यादा भी है। आपके यहाँ कितने महीना लिया जाता है?
हमारे यहाँ जूनियर सेक्शन का सर, हमारे यहाँ प्ले से क्लास सिक्स तक के बच्चे का भी पढ़ाई का सुविधा है। इसको आगे बढ़ाने का हम लोग इस बार से प्रयास कर रहे हैं, एट तक जाएगा, है ना। तो अभी प्ले ग्रुप का जो हमारे यहाँ चार्ज है वह फाइव हंड्रेड है और अपर सेक्शन के लिए आठ सौ से वन थाउजेंड का मतलब यहाँ व्यवस्था रखा गया मतलब।
अच्छा, मीडियम क्लास का जो स्कूल सब है तो उसमें बच्चे एट क्लास तक का पढ़ाई करते हैं, जैसे आपके यहाँ एट क्लास तक का पढ़ाई हो रहा है। बाद में नाइन्थ क्लास में लोग दूसरे स्कूल में नामांकन नहीं लेके प्राइवेट स्कूल में सरकारी में लिखा लेते हैं और बिहार इंटरमीडिएट जो बोर्ड है उसके माध्यम से एग्ज़ाम दे देते हैं। बीच का जो दो साल गैप हो जाता है, प्राइवेट स्कूल से हट जाता है, तो आप लोग ऐसा कुछ मैनेजमेंट क्यों नहीं करते हैं कि आपके माध्यम से ही जो है प्राइवेट स्कूल के बच्चे प्राइवेट स्कूल से ही जो है मैट्रिक एग्ज़ाम दे दें?
मैं इस पर गार्जियन को भी जागरूक करना चाहूँगा, उनको बताना चाहूँगा। सबसे बड़ा होता है सर भरोसा की बात। और हमारे यहाँ जितने भी पेरेंट्स हैं या अभी समाज में जितने भी पेरेंट्स हैं, मिडिल क्लास के फैमिली ज़्यादा है और वो लोग पढ़ाई के साथ साथ पैसा भी देखते हैं कि पैसा जो हम खर्च कर रहे हैं कि जिस अनुसार आप बच्चों पर पैसा खर्च कर रहे हैं। हमारे देश में है कि फ्री शिक्षा, तो सरकार तो फ्री शिक्षा दे रही है, लेकिन कहीं ना कहीं शिक्षा में कटौती कर रही है, गुणवत्ता में कटौती कर रही है, जिसके वजह से सरकारी स्कूल के बच्चे भी प्राइवेट स्कूल में, सी बी एस ई स्कूल में एडमिशन ले रहे हैं। और मैं आगे से प्रयास करूँगा कि मतलब हमारे यहाँ भी मतलब नाइन्थ टेंथ की व्यवस्था हो, जल्द से जल्द हो। मतलब
अभी कितने स्टूडेंट्स पढ़ाई कर रहे हैं और आपके स्कूल में फैसिलिटीज़ क्या है अगर देखा जाए तो?
हमारे स्कूल में लगभग वही 500 के आसपास स्टूडेंट है और मैं आशा करता हूँ कि इस सेशन में हम लगभग 500 मतलब जी 500 के आसपास हमारे यहाँ विद्यार्थी है अभी।
कितने स्टूडेंट हैं?
लगभग उम्मीद है कि मैं इस साल मतलब सौ डेढ़ सौ और नामांकन हो पाएगा मतलब लगभग सारे नामांकन अभी चल रहा है, नामांकन शुरू है।
अभी नामांकन चल रहा है तो पाँच सौ स्टूडेंट है सर आपके यहाँ, तो उसके लिए व्यवस्था क्या स्कूल में दे रहे हैं?
व्यवस्था हमारे विद्यालय में गाड़ी की सुविधा है बच्चों को दूर से लाने के लिए, खेलने का व्यवस्था है मतलब। और दूसरी बात है कि हर महीने हम लोग कोई ना कोई प्रतियोगिता बच्चों के साथ करते रहते हैं, करवाते रहते हैं, जिससे बच्चे में एक नया गुणवत्ता तैयार होता है और बच्चे बोल पाते हैं। सबसे बड़ी कमी होती है कि कब जब कभी भी बच्चों से प्रश्न किया जाता है तो बच्चा जवाब नहीं दे पाता है, तो इस पर हम लोग खासकर ध्यान रखते हैं और बच्चों को माइक पर बुलवाने का प्रयास करते हैं। इससे बच्चे का हेजिटेशन टूटता है, जो बच्चा घबराता है वह सबसे बड़ा यह समस्या है। तो उस समस्या को दूर करने के लिए हम लोग माइक का प्रयोग करते हैं बच्चों को। हर दिन हमारे स्कूल में मतलब विचार को व्यक्त किया जाता है कि आज का यह शुभ विचार है मतलब। उसके अलावा भी हम लोग हर साल कहीं ना कहीं बच्चों को टूर पर ले जाते हैं। हर एनुअल जिस तरह से एनुअल एग्ज़ाम होता है उस तरह से हम लोग बच्चा को खेल प्रतियोगिता के माध्यम से उसको प्रोत्साहित करते हैं।
हम लोग देख रहे हैं जो मीडियम क्लास का जो स्टूडेंट सब है, अभी जैसे ही नाम लिखाता है बड़े बड़े स्कूलों में तो बचपन से ही फुल फ्लेजर इंग्लिश बोलना फराटेदार शुरू कर देता है। कुछ मीडियम स्कूल जो है तो उसमें हम लोग देखते हैं बच्चा सब पढ़ाई भी कर लेता है, इंग्लिश नहीं बोल पाता है। वो लोग जो है बड़े स्कूल वाले पूरे दावा करते हैं कि हम लोग फुल फ्लेजर इंग्लिश बोलने का सिखाएंगे, सिखाते भी। तो क्या कहेंगे इस मुद्दे पे, दोनों में जो फासला आ जाता है, क्या कहेंगे?
इसमें सबसे बड़ा अंतर है कि अगर एजुकेशन हम तभी बढ़िया से दे पाएंगे जब इन्वायरमेंट हम क्रिएट कर पाएंगे। ये सबसे बड़ा है, होता है इन्वायरमेंट।
एक चीज़ हम लोग और देखते हैं जो बड़े स्कूल सब है तो उसका टीचर लोग बाहर से आते हैं पढ़ाने, हाई क्वालिफाइड रहता है। लोकल जो स्कूल है गांव का, खासकर जो प्राइवेट स्कूल है, उसमें लोकल टीचर्स लोग आते हैं, हालांकि वो लोग भी हाई टैलेंटेड रहते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। उसके बावजूद कुछ माहौल जो है चेंज हो रहता है, क्या कहें?
इसका सबसे बड़ा कारण है कि जो स्कूल प्रोवाइड करती है, चाहे इंग्लिश मीडियम स्कूल हो या हिंदी मीडियम स्कूल, तो जो भी शिक्षा दे रही है वो अपने स्तर से बहुत अच्छा देने का प्रयास कर रही है, लेकिन जब बच्चे घर पे जाते हैं तो उनको स्कूल की तरह माहौल नहीं मिल पाता है। ये सबसे बड़ा कारण है। और पेरेंट्स भी उनसे जिस अनुसार बात करना चाहिए वो बात नहीं कर पाते हैं। सबसे बड़ी बात है, कहा गया कि ताली दोनों हाथ से बजती है।
जी, तो सबसे बड़ी बात है माहौल को क्रिएट करना। अगर मान के चलिए कि अगर हम स्कूल में बच्चे को गुड मॉर्निंग बोलना सिखा रहे हैं, तो इस बात को बच्चे तो स्कूल में बोल पाते हैं, लेकिन इस बात को, इस टॉपिक को वो घर पे नहीं बोल पाते हैं, अपने माता पिता से नहीं बोल पाते हैं। यह सबसे अहम चीज़ है। तो बच्चे का माहौल घर पे भी स्कूल की तरह करना होगा, यह जिम्मेवारी पेरेंट्स की बनती है।
बहुत बहुत शुक्रिया। Blue Bells International School के exclusive director Nation TV Bihar पे जुड़ गए थे।